यूपी के चंदौली में एक मई को पुलिस की पिटाई से युवती की मौत का सनसनीखेज मामला सामने आया था। आरोप लगा था कि चंदौली के सैयद राजा थाने की पुलिस इसी मकान में एक हिस्ट्री शीटर की तलाश में आई हुई थी। जब हिस्ट्री शीटर कन्हैया यादव नहीं मिला तो उसकी जो दोनों बेटियां थी उनकी बेरहमी से पिटाई की गई और पिटाई से एक बेटी जो कि जिसका नाम निशा यादव था उसकी मौत हो गई। आज यहाँ पर समाजवादी पार्टी के मुखिया और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव पहुंच रहे हैं। तैयारियां पूरी हो चुकी हैं, इंतजार है अखिलेश यादव के आने का। बड़ी संख्या में समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, दूसरे लोग हैं, यहाँ पर मौजूद हैं। बैरिकेटिंग कर दी गई है और इसी मकान में अंदर पहली मंजिल पर पीड़ित परिवार रहता है। वहीं पर जो मृतक है, लड़की है, उसकी दूसरी बहन गंभीर रूप से बीमार होकर के यहीं पर लेटी हुई है, यहीं उसका इलाज चल रहा है। तो बड़ी संख्या में समाजवादी पार्टी के नेता, कार्यकर्ता यहाँ पर मौजूद हैं। सुरक्षा के बेहद कड़े इंतजाम किए गए हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी शशांक मौजूद हैं जो एक मई को यहाँ पर आए थे। शशांक, उस दिन क्या घटना हुई थी और क्या लगता है कि जो परिवार आरोप लगा रहा है कि उसे शासन प्रशासन पर भरोसा नहीं है और अखिलेश यादव उनकी लड़ाई में साथ देंगे?
एक मई को मेरे सूत्र द्वारा एक सूचना आती है कि सैयदराजा में घटना हो गई और फिर उसके बाद हम अलर्ट होते हैं और यहाँ आते हैं। पीड़ित परिवार का आरोप है कि पुलिस आई और हमारी बेटी को मारी, एक बेटी की मौत हो गई, दूसरी घायल हो गई। उधर पुलिस का कहना है कि हमारी पुलिस गई थी, इनके ऊपर एनबीडब्ल्यू जारी था, ये गैंगस्टर के मुजरिम है, संदिग्ध मौत हुई है। ABP Ganga इस खबर को प्रमुखता से एक मई से दिखा रहा है और ये मांग कर रहा है कि आखिर मौत हुई निशा की तो कैसे हुई ये बता दे। आज तक गुत्थी नहीं सुलझ पाई। अखिलेश यादव आ रहे हैं, इस परिवार को आप भी बात किए हैं, भरोसा है उनको अखिलेश पर कि आएंगे और हमारी दुख दर्द को सुनेंगे और कुछ न्याय।
जो आरोपी पुलिसकर्मी थे, क्या उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ और कोई कार्रवाई हुई है कि नहीं?
एसएचओ उदय प्रताप सिंह जो थानाध्यक्ष सैयदराजा थे, उनके खिलाफ उसी रात मुकदमा दर्ज हुआ। उसके बाद जो उनके साथ हमराही थे, जो उनके साथ ऑन ड्यूटी यहाँ आए थे ऑन रिकॉर्ड, उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज हुआ, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। केवल मुकदमा दर्ज के बाद पुलिस वेट एंड वॉच की स्थिति में है,
अभी तक किसी की गिरफ्तारी नहीं
किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई।
यहाँ पर तमाम लोग मौजूद हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं कि आखिरकार वो इस पूरे मामले में क्या चाहते हैं। आप लोग इस मामले में?
देखिए, हम सब लोगों की मांग ये है कि निष्पक्ष रूप से जांच होनी चाहिए और दोषियों को सजा मिलनी चाहिए। लेकिन वर्तमान सरकार में ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा है कि जो निष्पक्ष जांच हो सके और पीड़ित परिवार को न्याय मिल सके। सबकी मांग यही है, हम सब लोग ये सोच रहे हैं और हम समझते हैं कि मीडिया के माध्यम से भी आप लोग भी।
बिल्कुल, जो पीड़ित परिवार है उसकी सबसे बड़ी मांग यही है कि जब पुलिस ही इस मामले में आरोपी है तो पुलिसिया जांच पर उन्हें कतई भरोसा नहीं है। इस मामले की जांच किसी दूसरी एजेंसी से कराई जाए। तो अखिलेश यादव थोड़ी देर में यहाँ पर पहुंचने वाले हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि वो पीड़ित परिवार को किस तरह से सांत्वना देते हैं, किस तरीके से दिलासा देते हैं और मीडिया के जरिए क्या मांग उठाते हैं और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर वो सरकार पर किस तरह से हमला बोलते हैं। अपने सहयोगी शशांक और कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, Chandauli.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।